तो एक बार फिर हम राजी भाई को अब सुनेंगे और मेरी गुजारिश है कि आप जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें ताली बजाएंगे तो आपके अंदर उर्जा का संचार होगा और हवा का स्पंदन आप महसूस करेंगे और वही हवा आपको मिट्टी के खुश्बू बिखेरेगी और अब अपने सूत्रों को बिखेरने आए हैं हमारे भाई राजीव दिक्षित जी राजीव भाई ने मुझे कहा था कि व्याख्यान के दौरान अगर बाबुजी शोवाकान जी हमारे बगल में रहेंगे तो एक आशिरवाद मेरे इर्दगित मटराएगा इसलिए उनसे गुजारिश है कि एक रुपया मंच पर आएं और उनके बगल में बैठें तो मंच राजीव दिक्षित को समगते कल मैंने आपसे जो बातें कहीं थी उन मेंसे बहुत सारी बातें आपको याद होंगी शायद आपने लिखी भी होंगी मुझे कल एक जानकारी दी बाबुजी ने वो जानकारी आप सब तक पहुँचे ये मेरी उनसे विंती है उन्होंने जानकारी दी कि एक बार वो TVS ग्रूप है ना TVS जो यहां का चिन्नई का सबसे बड़ा ग्रूप है और शायद भारत के सबसे बड़े ग्रूप में उनकी गिंती है उनके घर वो भोजन करने गए थे तो जरा बताएं सभी भाए बहनों को नमस्कार आज से करीब 28-30 साल पहले जब प्रफावती देवी ट्रस्टन प्रफावती जब प्रकास का विन्यास हुआ था तो TVS की मलकाईन भी इसकी ट्रस्टी वनी थी और पहला मीटिंग उनी के घर में हुआ था जिसमें रामनात गुएन का M.A.M. राम स्वामी और महालिंगम जितने भी यहां के अलुमिनरिस थे सभी हमारे ट्रस्टी हैं इस संस्ता के तो उन्हीं के घर में पहले मीटिंग हुए थी तो हम लोगों को खाने पर नमंतरंत भी था तो खाया तो मैंने कहा यह दाल बहुत स्वादिस्ट है जिसके बारे इनोंने कहा था करल तो खाय खिए तो कि इसको कैसे किन है तो वुलिए वो देखिए चुले के ऊपर में तो मिर्टी तो मैं कल इनको बताया कि आप जो मट्टी की बरतन के अब धीरे मट्टी की बरतन फिर वड़ा है क्योंकि हम भी जब 10 साल के थे तो बिहार में हर घर में केवल मट्टी के दर्तन रोटी भी बेलना से नहीं बेला जाता था हाथ से हिसा पका करके और तावे तवा जो होता था वो मट्टी का होता था तो मेरे खाल से गौंगौं में पहले ही परचार था और इन्हों ने जो कहा तो यह तो सरकिल है देखेगा सवाएगा फिर इसी तरह धन्यवार यह बात आपके ध्यान में इसलिए लाने की जरूरत है कि टीवी एस ग्रुप जो हजारों करोड के पहाना ना मिले कि मिलते नहीं है जी समय बहुत लगता है जी क्या उसको खटरा करने का ये जो मन के अंदर की हमारी जो रुकावटे हैं ये कभी नहीं आए इस द्रश्टी से इस उधारन का बहुत महत्व है और ये उधारन में हिंदुस्तान के ऐसे हजारों लोगों के बा आपको सुन कहरानी होगी धिरु भाई अंबानी के घर में रोटी हमेशा मिट्टी के तवे पर इबनती है एक बार मुझे भी मौका मिला उनकी धरम पत्नी शरीमती कोकिला बहन से बात करने का कि आप ये मिट्टी के तवे पर रोटी क्यों बनाती है ये तो पिछले पन की निशानी है ये ऐसा मैंने जान बूच के बोला हम तो ऐसा मानते हैं कि आप अठारवी शतावदी में जा रहे हैं मिट्टी के बरतन की रोटी मने तवे के तो कोकिला बेर ने का कि जो जो कहे मुझे उसकी परवा नहीं मुझे ये रोटी पसंद है और हमारे घर के सब लोग पर रोटी बना रहे हैं और खा रहे हैं और मैं विनमरू रूप से आपसे कहना चाहता हूँ कि वो आपसे जादा स्वस्त है और आपसे जादा तंदुरुस्त है अगर हमें अपना स्वास्त और तंदुरुस्ती बना के रखनी है बचा के रखनी है तो ये बाते हैं आपको अपने जीवन में आचरण में उतारने की आवश्यक्ता है और ये बातें अगर आपके आचरण में आती हैं तो कितनी बड़ी चीज होती है इस देश में कि अगर मानलो हिंदुस्तान में 112 करोड लोग है 112 करोड लोगों में 20 करोड परिवार है 20 करोड परिवारों में 20 करोड रसोई घर है अगर 20 करोड रसोई घर में मिट्टी का तवा आने लगे तो 20 करोड तवा बनने लगेगा और लाखों कुमारों को रोजगारी मिल जाएगे जो बेरोजगार बैठे हैं जिनके पास काम ने अगर मिट्टी की हांडी में 20 करोड परिवारों में दाल बनने तो करोणों कुमारों को हांडी बनाने का काम मिल जाएगा जो आज बेकार बैठे और हिंदुस्तान में कुमारों की संख्या लगभग उतनी ही है जितनी ब्रहमणों की है सरकार के आंकडे हैं लगबग 18% कुमार है और कुमार जैसी जातियां है 18% भ्रावमन है तो इतने बड़े समाज को अगर रोजगार हम दे पाते हैं तो बहुत बड़ी बात है इसलिए अर्थवियवस्था को भी मदद होती है आपका स्वास्त तो अच्छा रहता ही है और मेरी जो मन की बात है वो आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ कि मिट्टी से आपका जुडाओ रहता है मिट्टी से जुड़े रहना ये सबसे बड़ी बात मानी जाती है हम पता नहीं कहां कहां से चिन्नई में आये हैं, कोई बिहार से आया, कोई राजिस्थान से, कोई गुजराथ से लेकिन अक्सर मन में आता है कि अपनी मिट्टी से जोड़े रहें तो अपनी मिट्टी से चिन्नई जैसे शहर में जोड़े रहने का एक ही रास्ता है कि आप इन मिट्टी के बनाए हुए बरतनों का इस्तेमाल करें तो स्वास्त की द्रश्टी से तो बहुत ही अच्छा है और अर्थिववस्था के लिए भी बहुत अच्छा है मैंने कल जो बातें कहीं थी उनको एक मिनट में फिर से रिपीट करता हूँ कल मैंने एक ही सूत्र का आपके सामने विशलेशन किया था भागवट रिशी का लिखा हुआ कि जिस भोजन को बनाते और पकाते समय पवन का इसपर्ष और सूरी का प्रकाश ना मिले वो भोजन को कभी नहीं करना इस विशलेशन में से शुरू हुआ कि पवन का इसपर्ष और सूरी का प्रकाश कहां कहां नहीं मिलता तो सबसे पहली चीज निकल के आई प्रशर कुकर प्रशर कुकर का खाना ना खाएं कल मैंने बहुत विस्तार से बता दिया आज सिर्फ दोहरा रहा हूँ याद रखने के लिए और उसके विकल्प के रूप में मैंने आपसे कहा मिट्टी के बरतनों में खाना बनाएं मिट्टी के बरतन में खाना बनाने के पीछे जो सबसे बड़ा वेग्यानिक कारण है कि ये जो मिट्टी है इसमें 18 तरह के माइक्रो निूट्रियंट्स है ये बात हमेशा आप याद रखिएगा केलशियम मिट्टी में है आईरन मिट्टी में है सिलिकॉन मिट्टी में है सल्फर मिट्टी में है आपके शरीर को हर दिन हर दिन 18 तरह के सुक्ष्मो पोशक तत्तों की जरूरत होती है 18 तरह के सुक्ष वो पोशक तत्तों की जरूरत होती है जिनको आप अलग-अलग भाशा में बोल देते हैं कि हमको प्रोटीन्स चाहिए, हमको विटेमिन्स चाहिए, हमको कार्बो हाइडरेट्स चाहिए हमको फैट्स चाहिए, यह डॉक्टर कहता है आज की भाशा में कि आपको प्रोटीन की कमी हो गई है, प्रोटीन चाहिए, आपको कार्बो हाइडरेट्स जादा चाहिए आपको FETS ज़्यादा चाहिए तो ये जो कुछ भी चाहिए इनको रसाइन शास्तर की भाषा में मैंने आपको समझाया कल और आज कह रहा हूं कि ये 18 तरह के सुक्ष्म पोशकतत्तों हैं जिनको मिल जाने से आपके भोजन को संपूर्णता मिलती है माने भोजन पूर्ण होत चाहे दूसरा मैंने आपको कारण बताया था विज्यान का जिस वस्तु को खेत में क्रशी भूमी में पकने में जितना ज्यादा समय लगता है रसोई घर में भी उसको ज्यादा समय में ही पकाना चाहिए क्योंकि मैंने आप से कहा कि खेत की मिट्टी में अरहर की दाल अरहर की दाल के दाने अब वो दाल तैयार हुई है तो उसको पकाने में भी समय लगना चाहिए जल्दी से आपने पका दिया तो उसके अंदर जो प्रोटीन्स गए हैं जो बहुत तरह के माइक्रो न्यूट्रिन्स मिट्टी से अंदर गए हैं इनको बापस आपके शरीर में आने में संभवावना नहीं है वो तूटेंगे तो आपके लिए उपयोगी उतने नहीं होंगे मैंने आपसे कहा कि प्रेशर कुकर में बाश्क का दबाव इतना ज़्यादा होता है कि दाने तूटते हैं पकते नहीं हैं वो तूटते हैं और तूटे हुए दाने गरम पानी हैं नीचे से वो आपको ऐसा आ गई या नहीं तब हम उसको कहते हैं कि यह पक गया है चाहे वो गेहूं का दाना हो चाहे अरहर का दाना हो या तूर का तो यह बात अगर आपके ध्यान में आती है कि पकना मतलब क्या होता है और उबलना मतलब क्या होता है एक शब्द है उबलना उबलना होता है प्रशर कोई कोई चीज जल्दी उश्मा के रूप में मिलेगी नहीं दीरे धीरे दीरे फिर दाल पकेगी और दाल पकेगी तो दीरे धीरे उसके माइक्रो न्यूटरेट्स पानी के साथ आएंगे फिर आप वो खाएंगे तो आपके शरीर को पूरी पोशक्ता मिलेगी और भगवान ने जो चीज़े बनाई हैं, प्रकर्ती ने जो चीज़े बनाई है उनकी पोशक्ता आपको मिले, इसके लिए बनाई यë जो दाल बनी है न, आप अगर ध्यान से देखें तो दाल का ऊपर का हिस्सा है जो आप खा रहे है फल के रूप में बीच का हिस्सा है वो जानवर खा रहे है तो भगवान प्रकरती ने ऐसी व्यवस्था दी है गेहुं है गेहुं का ऊपर का हिस्सा है वो आप खा रहे हैं बीच का जो बचा हुआ हिस्सा है जिसको तना कहते ह वो जानवर खा रहे हैं और अंत का बचा हुआ जो हिस्सा होता है जिसको जड़ कहते हैं वो धरती के लिए होता है मिट्टी के लिए होता है प्रकरती ने बहुत सोच कर ये सब बनाया भगवान ने बहुत सोच कर बनाया मनुश्य के लिए एक हिस्सा उसमें से थोड़ा आप चाहें तो पक्षियों को भी खिला सकते तो मनुश और पक्षियों के लिए एक हिस्सा जानवरों के लिए दूसरा हिस्सा और प्रकरती की धर्ती या मिट्टी के लिए तीसरा हिस्सा हर एक फसल में यही देखेंगे आप तो जो आपके लिए बनाया है भगवान ने, वो बहुत सोच समझ कर बनाया है, जो जानवरों के लिए है वो भी सोच समझ कर है और मिट्टी के लिए, तो उसका अगर जीवन में फाइदा उठा है तो बहुत अच्छा होगा, और बागवटी जी इसी के लिए शायद ये सूत तो कल बहुत जादा बात हुई प्रशर कोकर के बारे में आज मैं थोड़ी सी बात करता हूँ कल से जुड़ी हुई रेफ्रिज रेटर के बारे में रेफ्रिज रेटर एक ऐसी वस्तु है जिसमें रखी हुई कोई भी वस्तु को सूरी का प्रकाश नहीं मिलेगा पवन का इस करेगा अब ये प्रकरती की मदद से नहीं हो सकता क्योंकि प्रकरती की मदद से तो आपका रूम टेमपरेचर 30 डिगरी 35 डिगरी या 22 डिगरी 25 डिगरी है तो प्रकरती के विरुद जाकर उसको काम करना पड़ेगा तो उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा एफर्ड लगेंगे त तो ऐसी gas, रसाइन शास्तर में, जो तापमान को कम करने में काम में आती है, उन gas का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करेगा, और एक दो नहीं, ऐसी 12 gas का इस्तेमाल रेफरिजरेटर करता है, जिनको विज्यान की भाशा में, CFC कहते हैं, जिसमें क्लोरीन भी है, फ्लोरीन भी है और कार्बन डायोकसाइड अगर आप रसाइन शास्तर की डिक्षिनरी निकाल कर देखे आप मैंसे जिन्होंने पढ़ा है केमिस्ट्री उनके लिए तो आसान है जिन्होंने नहीं पढ़ा वो डिक्षिनरी निकाल कर देखे जहर सीधे डिक्ष्नरी देखे टेक्स्ट की बात नहीं कर रहा हूँ एक डिक्ष्नरी खरीद ले collecting केμिस्ट्री की और क्लोरिन शब्द देखे तो सामने लिखा हुआ है जहर और फिर फ्लोरीन देखे तो अत्यंत जहर और काऱबन रियोक्साइड तो जहर का बाप आप जानते हैं कि शरीर का ये जो स्वासो स्वास की क्रिया है प्राणायाम जिसको आप कहते हैं इसमें आप हमेशा कार्वन डायोकसाइड छोड़ते हैं ये क्यों छोड़ते हैं रख लीजे इसको अंदर अगर इससे इतना ही प्रेम है कि रेफ्रिज रेटर लाके आपने घर के सबसे अच्छे स्थान पर रखा है जो हर समय कार्वन डायोकसाइड से ही खेल रहा है तो आप अंदर की कार्वन अंदर ही रख लीजे बाहर मत छोड़िए बहुत प्रेम है आपको इससे तो आप मर जाएंगे शाम नहीं लगेगी रात नहीं लगेगी मिनिट में मर जाएंगे इसलिए प्रकरती ने व्यवस्था ऐसी बनाई है कि कार्वन डायोकसाइड जो आपको मार डालेगी इसको बाहर निकालते रहना है अब ये बाहर निकले तो आप स्वस्थ रहें कार्वन डायोकसाइड जैसी ही खराब गैसों में कलोरीन और फ्लोरीन की गिंती होती है अब ये तीनों कार्वन से मिला हुआ कलोरीन से मिला हुआ फ्लोरीन से मिला हुआ बारे गैस एक साथ रेफरिजरेटर छोड़ता है CFC 1, GAS का नाम है CFC 1, CFC 2, CFC 3, ऐसी CFC 12 तर 12 GAS एक साथ छोड़ता 24 घंटे छोड़ता रहता है क्योंकि वो चालू है आपके घर में अब इसमें आपने जो कुछ भी रखा है वो सब इन GAS के प्रभाव में आता है आप बोलेंगे जी हमने तो भोजन को ढखकर रखा है कितना भी ढखके रखिये क्योंकि GAS का असर इतना तीब रहे कि स्टील को तोड़के निकल जाने वाली GAS है स्टील के मोटे पट्टे को रख दीजे उससे निकल जाने वाली GAS है High Pressure तो अगर आप इतने सारे जहरीली GASों से युक्त भोजन को दो गंटे तीन गंटे पाँच गंटे उसमें रखके फिर खा रहे हैं तो माफ कीजे आप भोजन नहीं जहर ही खा रहे हैं बस जहर में अंतर इतना है कि एक जहर है तातकालिक और दूसरा है दिर्गकालिक दिर्गकालिक जहर थोड़ा थोड़ा खाएं तो पांस साथ साल में पता चला देगा तातकालिक खाएं तो एक मिनट में आपको पता चल जाए तो इसलिए मेरी आपको विंती है कि आपके घर में रेफ्रिजरेटर अगर ले लिया है तो इसका इस्तेमाल कम करिए सबसे अच्छा है बंद करिए और मेरी बात माने तो बेच दीजे कोई भी सेकंड हैंड खरीद लेगा और नहीं बिटता तो लोहे के भाव में बेच दीजे तो भी आप फाइदे के सौदे में रहेंगे क्योंकि इसके रखे रहने से जो मन में लालच है लालच पता ही क्या है अगर ये है तो कुछ तो करो इसका अगर ये है तो कुछ तो करो इसका अगर ये है तो कुछ तो करो इसका तो कुछ तो के चक्कर में हम जबरजस्ती ज़ादा ज़ादा खाना बनाते हैं और इसमें रखते जाते हैं सबेरे का शाम को शाम का अगले दिन सबेरे अगले दिन का शाम को ये चक्कर चलता रहता है और ये चक्कर में खाने का पोशकता का नाश होता रहता है और मैं आपको एक विनम्रता पूरवक दूसरी जानकरी देना चाहता हूँ कि रेफरिजरेटर का आविशकार हुआ तो उसके पीछे कारण क्या था हर वस्तू के आविशकार के पीछे कारण होता है तो इसका कारण था थंडे देशों की थंडे देश हैं अमेरिका, कनाडा, घर्मनी, फ्रांस, सुईडन, सुजलेंड, डेनमार्क, नॉर्वे, इन देशों की आवो हवा आप जानते हैं कि ये थंडे देश हैं माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान होता है और जादा से जादा प्लस में जाएं तो 15 से 20 डिग्री सेंटिग्रेट रहता है तो 15 20 से माइनस 40 तक टेंपरेचर का जो वेरियेशन है ये बहुत तकलीफ देने वाला वेरियेशन है आप कभी एक अनुमान करने के लिए प्रयोग करिए मैंने किया था मैंने एक प्रयोग किया था कि एक बार मैंने क्या किया बरफ बरफ का सिल्ली एक दो तीन चारों तरफ से लगा के मैं उसके बीच में लेट गया तो 15 मिनट में मेरा शरी रकड़ गया पंदरह मिनट में जबकि मैंने खूब प्राणायाम और ये सब किया 15 मिनट में उस दिन मैंने मेरी बायो केमिस्टरी को अब्जर्व किया तो मैं बहुत ही परिशान था फिर मैंने सोचना शुर आठाट महीने धूप नहीं निकलती कनाड़ा में अमेरिका में यूरोप के देशों धूप नहीं निकलती टेंपरेचर नहीं होता और यही परिस्तिती में उनको सोना पड़ता है तो कितनी तकलीफ हैं उनके शरीर को होती होंगी और शरीर के साथ उनके भोजन को होती होंगी क्योंकि शरीर भोजन से ही है तो भोजन को ये सारी तकलीफ हैं थोड़ी कम हो उसके लिए वहां के वैग्यानिकों ने रात दिन मेहनत करके ये मशीन बनाई और उन्होंने कहा कि जो टेमपरेचर को हम प्रकरती के रेगुलेशन में है हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते कुछ एरिया हम ऐसा बनाएं जिसको हम कंट्रोल कर सके हम जब चाहें टेमपरेचर को बढ़ा सके घटा सके इसके लिए रेफरिजरेटर बनाओ तो ये उनकी मजबूरी में से निकली हुई मशीन है कोई उन्होंने बहुत आगे प्रोग्रेस करके ये बनाया ऐसा नहीं है उनकी मजबूरी है उस मजबूरी में से ये निकला और उनकी सबसे बड़ी मजबूरी ये है कि एलोपेथी में कई दवाएं ऐसी है जो ज़्यादा तापमान पे खतम हो जाती है और कम तापमान पे भी खतम हो जाती है बहुत सारी दवाएं ऐलोपेथी में ऐसी है जो हाई टेमपरेचर पे भी खतम हो जाती है बने उन दवाओं का असर नहीं रहता लो टेमपरेचर पे भी खतम हो जाती है तो उन दवाओं को रखने के लिए एक temperature हमारे control में रहे इसके लिए frizz बना वो पानी रखने के लिए नहीं बना दाल रखने के लिए नहीं बना सबजी रखने के लिए दवाएं रखने के लिए बना और आपको एक और जानकारी दूँ को यूरोप में ये जब आविशकार किया सबसे पहले तो military के लिए इसका उपियोग हुआ था और military के लिए ही ये बना था क्योंकि आर्मी के जो सैनिक है वो चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त रहने चाहिए जब जरूरत हो दवाएं उनको समय पर उसी temperature की मिलनी चाहिए इसके लिए ये frizz आया ये हमारे लिए नहीं बना हिंदुस्तान के लिए तो इसकी कोई आवशकता नहीं और यूरोप में एक दूसरी समस्या है आप जानते हैं कि जहां 6-8 महीने बरफ पड़ेगी वहां हर चीज जरूरत की समय पर नहीं मिलेगी मान लीजे ये जो समय है ना समबर जनवरी फरवरी मार्च ये सब वहां बरफ का समय है अब इस बरफ के समय में वो चाहे कि आलू चाहिए नहीं मिलेगा टमाटर चाहिए नहीं मिलेगा बिंडी चाहिए नहीं मिलेगी गाजर चाहिए कुछ नहीं मिलेगा उनको बरफ मिलेगी खालो तो खालो नहीं तो उसको गरम करके पानी बना लो और कुछ नहीं मिलेगा तो जो कुछ नहीं मिलेगा उस समय कुछ चीजों को स्टोर करके रखने के लिए रेफरिजरेटर है जब मिल रहा है तो एकठा खरीदो और स्टोर करके इसको रखना शुरू कर दो अब गलती तो ये हो गई हम लोगों से कि हमने बिना सोचे समझे विचार किये उनकी नकल के साथ ये ले आया अपने घर में और ऐसे लोगों के घर में भी ले आया आप तो जानते हैं क्या अगरे पत्नी नहीं मानती बच्चे नहीं मानते तो आपकी केमिस्ट्री पत्नी को क्यों नहीं समझाई अभी तक तो कहते हैं समझती नहीं तो मैंने का फिर आप प्रोफेसर क्यों हो गए जो आप अपनी पत्नी को केमिस्ट्री नहीं समझा सके तो बच्चों को कैसे समझाएंगे आप अपने बच्चों को नहीं समझा सके दूसरों को कैसे समझाएंगे तो मुश्किल ये है कि हम विग्यान पढ़ रहे हैं लेकिन विग्यानिक नहीं हो रहे हैं अपने जीवन में नितान्त विग्यान के विरुद्ध काम कर रहे हैं प्रकरती और विग्यान के विरुद्ध अगर कोई चीज सबसे खराब हमारे घर में है तो प्रेशर कोकर के बाद यही है रेफरिजरेटा तो मेरी विंती है कि आप इसका रखा हुआ खाना मत खाईए क्योंकि वो जहर हो जाता है तो आप बोलेंगे फिर क्या करें एक नियम बना लीजे अपने जीवन में जो हमारे दादा दादी नाना नानी के समय का बनाया हुआ है और शायद बागवट्ट ने भी ये नियम लिखा है बहुत रेखांकित करके वो ये कहते हैं अब मैं दूसरे नियम पर आ रहा हूँ पहले नियम खतम हो रहा है अब दूसरे पर मैं जा रहा हूँ बागवट्टी जी कहते हैं कि कोई भी खाना जो बना कोई भी खाना, डाल बनी, चावल बना, रोटी बनी बनने के 48 मिनट के अंतर इसका उपभोग हो जाना चाहिए यह दूसरा निया, दूसरा सूत्र है कोई भी खाना बना, बनने के 48 मिनट के अंदर उसका उपभोग, माने कंजम्शन हो जाना चाहिए रोटी बनी बन गई अब अड़तालीस मिनट के अंदर खा लीजिये चावल बन गया अड़तालीस मिनट में खा लीजे दाल बन गई अड़तालीस मिनट में खा लीजे खीर बन गई अड़तालीस मिनट में खा लीजे सिवही बन गई 48 यह 48 मिनट का चक्कर क्या 48 मिनट 40 मिनट भी नहीं 50 मिनट भी नहीं 48 मिनट तो बागवट जी का जीवनी जब पढ़ा तो मुझे पता चला कि वो बहुत बड़े मैथमेटिशियन भी थे आयरुवेट के तो चिकित सकते ही मैथमेटिक्स के बड़े पंडित थे तो उन्होंने जितने कैलकुलेशन किये हैं वो सब इसी तरह के हैं 42 मिनट अब यह जो मिनट है यह मैंने जोड़ा है बागवट जी ने लिखा है 48 पल हमारे यहां जो होता है न पल होता है छण होता है प्रतिपल होता है हमारे यहां जो समय की नापने की डिगरियां है वो पल है छण है प्रतिपल है वगरा वगरा यह जो मिनट का चक्कर है यह तो यूरोप और अमेरिका से आया हुआ है यह मिनट आपको समझता है पल समझता नहीं इसलिए मैंने इसमें जोड़ दिया है हाला कि एक मिनट एक पल के बराबर नहीं है एक पल एक मिनट से थोड़ा कम है अगर बागवट जी के कैलकुलेशन मैं करूँ तो एक मिनट का बावनवा हिस्सा एक पल है और बागवट जी कहते है कि लगबग भोजन बनने के 50 पल के अंदर आप उसको कंज्यूम कर लीजे तो मिनट मैंने कैलकुलेट किये तो वो 48-47 के आसपास आता है यह कैलकुलेशन है तो जो बना हुआ भोजन है वो आप 48 मिनट में कर लीजे तो आपके लिए सबसे ज़्यादा पोशकता देने वाला है जो इसके बाद आप भोजन करें तो धीरे धीरे उसकी पोशकता कम होने लगती है अगर आपने 6 गंटे के बाद किया बनने के बाद तो पोशकता कम हो जाएगी दस घंटे के बाद और कम हो जाएगी 12 घंटे के बाद बिलकुल ना के बराबर और 24 घंटे के बाद तो खतम बासी हो गया बासी शब्द है ना ये बागवट जी का है साड़े तीन हजार साल पहले ये शब्द था बासी हो गया जी और वो कहते हैं ये बासी भोजन तो जानवरों के खिलाने के लिए भी नहीं है आप कैसे खा रहे हैं बागवट जी ने एक बहुत अच्छे मज़े की बात लिखी है उन्होंने का भारत देश में 365 दिन का जो चक्र है एक वर्ष का इसमें एक ही दिन ऐसा है जिस दिन आप ये खा सकते है 364 दिन नहीं खा सकते है एक ही दिन खा सकते है और वो एक दिन का उन्होंने बहुत पका कैलकुलेशन किया है कि उस दिन शरीर के वात पित और कफ की अवस्था क्या होती है उसकी अनुसार बासी भोजन चलता है तो मैंने वो जब ध्यान दिया तो पता चला कि वो दिन हमारे देश में एक त्योहार आता है उसको मेरी मा कहती है बासोडा आप पता नहीं क्या कहते है एक ही त्योहार है अपने देश में जिस दिन हम बासी खाना ही खाते है और ये जो त्योहार है इस जो दिन पढ़ता है ये कार्तिक अगहेन पूस महा के हिसाब से इसका जो दिन पढ़ता है बागबटी जी का दिन भी वो ही पढ़ता है तब मेरे समझ में आया कि इस देश के त्योहारों के पीछे वेग्या निकता है त्योहार ऐसे ही नहीं तै हो गए है इस दिन होली होगी इस दिन दिवाली होगी इस दिन ये होगा इस दिन इनके पीछे कुछ कैलकुलेशन है बागवटी जी का कैलकुलेशन है कि शरीर में तीन दोश हैं वो आप सब जानते हैं वात, पित और कफ इन पे आगे मैं विस्तार से बात करूँगा यहां रेफरेंस के लिए कह रहाँ तो वात, पित, कफ तीन दोश हैं यह समान स्थती में रहें तो आदमी हमेशा निरोगी रहता है इनकी स्थती उपर नीचे हो, बात बढ़ गया, पित और कफ कम हो गया, पित बढ़ गया, बात और कफ कम हो गया, उपर नीचे हो, तभी रोगी होते हैं, तभी रोग पैदा होते हैं, तो एक दिन ऐसा आता है, 365 में से एक दिन ऐसा आता है, जिस दिन ये वात, पित, कफ की स् जिसकी पोशकता पूरी चली गई हो, क्योंकि जिस दिन ऐसी इस्थति आती है उस दिन शरीर को प्रोटीन नहीं चाहिए, प्रोटीन बिलकुल नहीं चाहिए, तो प्रोटीन सब खतम होगा तब जब खाना बहुत पुराना हो जाए, तब मेरे समझ में आया कैसी वेग्यानिक तो आप साल में एक ही दिन बासी भोजन कर सकते हैं, अब आप देखो कि एक दिन के लिए फ्रिज लगेगा साल में, तो 364 दिन की विजली क्यों खर्च करना उसके लिए, और 364 दिन का इतना इस्थान क्यों घेर के रखना, चिन्नई में बहुत महंगा है इस्थान, एक स्क तो 3000 में पांच का गुणा कर लो, 15000 रुपए रोज का खर्चा, एक तो दे दिया फ्रिज खरीदने में, और ये जिन्दगी भर इतना इस्थान घेर कर खड़ा है, जो इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो कितना घाटे का सौदा है, तो इस घाटे के सौदे को अपने जीवन मे मतलाईए, मेरी विंती है कि जिनोंने फ्रिज नहीं खरीदा है, वो ना खरीदें, जिनोंने खरीद लिया है, वो धीरे धीरे इसका उपयोग कम करें, एक दिन थोड़ा ऐसा आए, कि उपयोग उसका बंद ही हो जाए, तो आपके जीवन के लिए बहुत अच्छा है, और आ गैसों का सबसे बड़ा योगदान है, वो यही गैसे हैं, CFC 1, CFC 2, CFC 3, CFC 12 तर, तो सारे दुनिया के देश परेशान है, कि क्या करें, क्या करें, अभी इंडोनेशिया के बाली दूइप में, साथ दिन का सम्मिलन हुआ, अमेरिका, जर्मनी, भारत, जैसे 156 देशों के र प्रोडक्शन कम होने के लिए, फ्रीज की जरूरत बंद करने की है, तो यह प्रोडक्शन कम होगा, तो इसलिए, मैंने कल आप से कहा था, कि फ्रीज का भी खाना ना खाएं, समय का ध्यान रखें, ये बात हमेशा याद रखें, कि बना हुआ खाना, 48 मिनिट के अंदर खा लेना चाहिए, अब ये 48 मिनिट का जो कैलकुलेशन है, कल मैं इस पर आप से और ज्यादा विस्तार से बात करूँगा, क्योंकि एक सूत्र कल आएगा, आज बस इतनी सी बात, और एक तीसरी बात जो मैंने कल आप से शुरू की थी, माइक्रोवेव ओवन, माइक्रोवेव भी कुछ इसी तरह का किस्सा है, इसमें भी टेंपरेचर को आप कंट्रोल करते हैं, और माइक्रोवेव ओवन में कोई भी चीज आप जब रखते हैं गरम करने के लिए, तो वो चीज का एक हिस्सा गरम होता है, पूरा नहीं होता, गरम होने के लिए हमारी जो कलपना है, व microwave oven में पानी का कोई काम ने और ये microwave oven भी यूरोप और अमेरिका के लिए है क्योंकि वहाँ बहुत ठंडी है आपके लिए नहीं है क्योंकि यहाँ तो बहुत गर में तो अब हमारे घर में क्या हुआ है वो मैं विनमरता पूरवकाब से कहता हूँ आपने कुछ चीजों को status symbol बना रखा है वो बदल दीजे ये status symbol नहीं है ये मजबूरी की चीज़े है कहते हैं न मजबूरी में हमने ये किया मजबूरी में हमने ये किया तो आप मान लीजे कि मजबूरी में freeze लाया, मजबूरी में microwave oven लाया मجبوری में प्रशर कुकर लाया ये कोई छाती ठोख बताने की बात नहीं है कि मेरे घर में फ्रिज है या मेरे घर में माइक्रोवेव ओबन है या मेरे घर में आप इसको शरम से बताईए कि मैं क्या बताऊum मेरी मजबूरी थी उस दिन दिमाग कुछ फिर गया था मेरा विवेक शून ने हो गया था तो मैंने मेरे खून पसिने की कमाई बर्बाद कर दी और ये ले आया तो ये इस तरह से कहना जब शुरू करेंगे तो थोड़े दिन में आपकी भावना अपने हाप बदल जाएगी और ये चीज़ें आपके बाहर निकल जाएगे ये जो 48 मिनिट का कैलकुलेशन है ये जहन दर्शन में भी है आप मैंसे कोई भी जहन समाज के लोग होंगे तो मेरी बात आपको बहुत जल्दी समझ में आएगी जितने भी जहन सादू संत है उनके मूँ से आप यही सुनेंगे पानी में 48 मिनिट के बाद जीवराशी पैदा हो जाती है और वो जीवराशी फिर बढ़ती ही चली जाती है करोडों से अर्बों अर्बों से खर्बों में चली जाती है तो ऐसा पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि जीवत्या होती है और उसका पाप लगता है तो जैन दर्शन ने इसको अहिंसा के साथ जोड़ा है और बागवट जी ने इसको स्वास्त के साथ जोड़ा है मूल बात एक ही है शायद जैन दर्शन में अहिंसा से इसको इसलिए जोड़ा होगा कि धर्म से जाएगा जोड़कर तो जल्दी समझ में आएगा बागवट जी ने इसको शरीर स्वास्त से जोड़ा है तो थोड़ा देर में समझ में आता है क्यूंकि हमारा चित और मन, धर्म के प्रती थोड़ा आकरशित है क्यूंकि हमारे डी ने में ऐसा है भारत का जो डी ने है, वो ऐसा ही है जिसमें धर्म की बात करो तो तुरं समझ में आए विज्यान थोड़ा पीछे से आता है इसलिए इस देश में धार्मिक लोगों की पूजा होती है, वेग्यानिकों को कोई पूचता पूचता नहीं है, वो ऐसे ही विचारे गूमते रहते हैं, कभी आप जैसे लोग उनको माला वाला डाल थे तो ठीक हो गया, वरना इस देश के वेग्यानिक कहां मरते हैं, कहां दोश्व है, मेरे डियने का दोश है, आपके डियने का दोश है, क्योंकि डियने है साहे इस देश में, कभी मौका मिला तो इस पर बात करूँगा, कि गरम देशों का डियने और ठंडे देशों का डियने बिलकुल अलग होता है, ये जो यूरोप और अमेरिका में रहने वाले पूर्व से ही निकली, इसलाम भी पूर्व से निकला, हमारा हिंदू धर्म जिसको सनातन मानते हैं ये भी पूर्व से निकला, पश्चिम से कोई धर्म आज तक निकला ही नहीं, इसायत निकलने का इस्थान बेथलम है ना बेथलम, इस्राइल वो पूर्व में है, इसायत के कि लिएमध की निकलने का इस्तान वो भी वही है बैतलम में वो एक ही इस्तान के लिए मर रहे हैं कि ये मेरा के ये 151 साल से चल रही है और वो ये इस्कृर्विट की जगह है बस हाँ दस स्क्षार्विट की जगह में 33 करोड मर गए और छोड़ना नहीं चाहते है मैं ले लूँ कि ये तू ले ले ये फिलिस्तिन का कि ये इसराइल का तो ये फिलिस्तिन और इसराइल यूरोप में नहीं है एशिया में है और एशिया दुनिया के पूर्व में है तो सारे धर्म पूर्व से ही निकले है क्योंकि पूर्व का DNA कुछ इस तरह का है पश्चिम से धर्म निकला नहीं कोई क्योंकि DNA दूसरे तरह का है तो ये DNA का दोश है हम धर्म को मानते हैं इसलिए शायद जैन शास्त्रों में जैन आचारियों ने जैन संतों ने इसको धर्म से जोड़ दिया तो ये धर्म से जुड़ा हुआ विज्ञान की बात है इसको विज्ञान से पहले समझ कर धर्म में आप पालन करेंगे तो आपका विश्वास इस पर पका होगा इसलिए ये 48 मिनट याद रखे सब माताएं बहने और भाई याद रखें भोजन पका तो 48 मिनट में हो ही जाना खा ही लेना इसलिए शायद पुरानी परंपरा हमारे देश में है गरम खाना खाओ माने वो 48 मिनट के पहले हो जाए गरम गरम रोटी बनाके खिलाओ या गरम गरम रोटी खाओ आपको शायद मालूम नहीं है आप मेंसे जो यूरोप और अमेरिका जादा घूमते हैं उसको बनाना नहीं जानता कोई दुनिया की आवादी 600 करोड है 600 करोड आवादी में 300 करोड महिलाए 300 करोड पुरुशगर मान ले तो 300 करोड महिलाओं में लगबग 200 करोड महिलाएं नहीं जानती कि गरम रोटी कैसे बनती है उनके पास गेहूं का आटा है गेहूं है गेहूं का आटा भी है क्योंकि यूरोप के कई देशों में गेहूं है अमेरिका में गेहूं पैदा होता है कनाडा में भी गेहूं पैदा होता है गेहूं ठंडी की फसल है तो ठंडे देशों में होता है तो गेहूं है, गेहूं का आटा भी है, रोटी बनाना नहीं आता, क्यों कोई युनिवरसिटी नहीं है वहाँ जो सिखाए इसको, कोई कॉलेज नहीं है जो सिखाए इसको, तो University College नहीं है और कोई मा नहीं है जो अपनी बेटी को सिखाए क्योंकि माँ को नहीं आता तो बेटी को क्या सिखाए और हजारों लाखों सालों से वहां ये चक्कर चल रहा है रोटी बनाना नहीं आता किसी European और American व्यक्ति के बारे में अभी एक छोटा सा किस्सा बताता हूँ थोड़े दिन पहले हमारे पास एक दमपत्ती आए Finland से एक पती और एक पत्ती दोनों आए उन्होंने का मुझे भारत का गाउं देखना है तो हमने एक गाउं में भेज दिया संयोक से जिस गाउं में गए वहाँ शादी थी तो हमने का उसमें भी आप शामिल हो जाए है तो भारत क्या है आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा तो वो शादी में जब शामिल हुए तो रोटियां बना रहे थे, कोई पूरी बना रहा है तो गाओं में तो आप जानते हैं नौकर नहीं बनाते हैं सब गाओं एकठा होके बनाता है जिसके घर में शादी है उसके घर में दूसरे घर के लोग आ जाते हैं दूसरे घर का चूला बंद हो जाता है सब एक ही घर में खाते हैं तो सब महिलाएं बना रहे ही थी, तो उस फिनिश दमपत्ती ने पूछा, ये सब कितना पैसा लेंगी? तो उनको कहा, ये पैसा बैसा नहीं लेने वाले, तो ये कैसे हो सकता है? तो हमने का, ये है, क्योंकि भारत कोपरेशन पर चलता, कॉम्पटीशन से नहीं चलता ये देश, हमारे समाज में कोपरेशन है, कॉम्पटीशन नहीं है, तो फिर वो फिनिश दमपत्ती में जो महिला थी, वो सबसे ज़्यादा इस बात को परिशान थी लेकर, कि ये रोटी एक दम गोल बन रही है, 100% गोल, उसकी जिन्दगी में ये कलपना नहीं है, कि 100% गोल चीज कोई हाथ से बन सकती है, वो कहती है, उसने कभी सोचा था भारत के बारे में कि मशीन से बनाते होंगे रोटी, और वो कहने है, ये हाथ से बनाते होंगे 100% गोल, तो उसका जितना क तर्च कर दी गोल रोटी बना के देखने में उसके आपको मैंने ये उधारन इसलिए दिया कि उनके लिए ये अजूबा है उनको लगता है कि कोई महिला ये कर पाए और मैंने जब वो जा रहे थे तो पूछा आपको भारत में कौन सी चीज सबसे अच्छी तो उनका ये जो रोटी है गोल ये सबसे महतुपूर वस्तु है जिसकी वैल्यू हमारे लिए सबसे जादा है क्योंकि हम जानते नहीं ये कैसे बनती है और आपके घर में हर मा बहन इसको बना सकती है दस बारे साल की बहन भी आसानी से बना सकती है इसका मतलब है कि रोटी ताजा और गरम य गंडी करके खाएं तो ये आपका दुरूभाग्य है, सौभाग्य नहीं. तो रोटी को गरम गरम ही खाएं, गरम गरम ही खिलाएं, यूरोप में कोई किसी को खिलाता नहीं, क्योंकि कोई बनाता नहीं और जानते भी नहीं. वहाँ तो बिचारे तीन-तीन महीने पुरानी रोटी खाते हैं जिसको डबल रोटी कहते है पाउर रोटी कहते है मैं एक सिंपल कैल्कुलेशन किया था कि पाउर रोटी बनने के बाद और खाने तक 90 दिन निकल जाते हैं अमेरिका और यूरोप में पता है क्या? कि गेहु हर जगे होता नहीं कुछ जगे होता तो गेहु बड़े बड़े ट्रक में भरके वहां तक जाता है जहां गेहु को पीसने वाली चक्कियां लगी हुई है फ्लोर मिल्स वहां उनका आटा बनता फिर वो आटा ट्रक में भर भर के फिर वहां जाता है फिर जाकर उससे डबल रोटी बनती है फिर वो वहां से बनकर कहीं और जाती है फिर ऐसी चक्कर में 90 दिन निकल जाते है हमारे आयुरुवेद शास्त्र में बागवट जी कहते है कि आटे को जितना ताजा इस्तेमाल किया उतना ही बहतरीन है आटे के बारे में वो कहते हैं जितना ताजा इस्तेमाल किया उतना ही बहतरीन है रोटी के बारे में कहते हैं अड़तालीस मिनिट के अंदर खा लेना चाहिए और पिसा हुआ आटा वो ये कहते हैं कि पंद्रे दिन से ज़्यादा पुराना कभी भी मत खाना पंद्रे दिन मैक्सिमम वो भी गेहूं के लिए ये चना और मक्की और जुआरी इसके लिए तो साथी दिन कहा हुआ साथ दिन से ज़्यादा पुराना नहीं खा सकते क्योंकि वो इक किस्सा है उसकी माइक्रो न्यूट्रियंट कैपसिटी लगातार कम होती चली जाती है तो अब आप बोलेंगे जी ताजा आठा कहां से लाएं चक्की है जिंदा बहर हिंदुस्तान में हजारों लाखों वर्षों से आठा ताजा बनाकर रोटी बनाने की परंपरा है कि नहीं जो माता हैं यहां बुजर्ग हैं इन्होंने अपना गाउं देखा होगा अपने गाउं के घर की चक्की देखी होगी यह चक्की पर मैंने थोड़ा रिसर्च किया कि यह क्या अद्वुत चीज बनाई है हमारे रिशी मुनियों ने यह दुनिया की ऐसी अद्वुत मशीन है जो आपको ताजा आटा तो देती ही है आपके शरीर की स्वास्ते के लिए और आपके अंदर की माश पेशियों को हमेशा फ्लक्सिबल रखती है और हमारे घरों में यह जो चक्की चलाने का काम माताएं करती रही है मैंने इन माताओं पर एक छोटा सा रिसर्च अभी पीछले साल कूरा किया मेरे एक दोस्त है आयरुवेद के चिकित सके उनके साथ मिलकर वो गाओं में रहते हैं तो मैंने का आप गाओं की कुछ महिलाओं पर अध्यान करिए कि जो चक्की चलाती है इनके बारे में जरा पता करिए और जो चक्की नहीं चलाती पिसा हुआ राटा लाती है तो उनका जो चक्की चलाने वाली माताएं है उनके गाओं में नब्ह माताएं है किसी को भी सिजेरियन डिलीवरी नहीं हुई है चक्की चलाने वाली माताओं के पैरों में दर्द नहीं है चक्की चलाने वाली माताओं को कभी भी कंधा नहीं दुख रहा है गर्दन नहीं दुख रही है नीद अच्छी आ रही है डाइबिटीज नहीं है हर्परटेंशन नहीं है बलड प्रेशर नहीं बढ़ा है 48-50 बीमारियां नहीं है और जो माता है पिसा हुआ आटा ला रही है कैप्टन कुक ITC का उनके घरों में डाइबिटीज भी है अर्थराइटीज भी है हाइपरटेंशन भी है ये भी है वो तो मैंने वो वैद्दी जी को कहा कि आप क्या मानते हैं ये जो चक्की चलाने वाली माता है ये ऐसा क्या विशेश काम कर रही है तो उन्होंने मुझे समझाया वो मेरे भी समझ में आया आपको भी समझाया हम जब चक्की चलाते हैं तो एक दिन चला के देखिए तो आपको समझ में आया सबसे जादा दबाओ पेट पर पड़ता है हाथ पे इतना नहीं है पेट पे दबाओ है और मा के पेट में एक एक्स्ट्रा ओर्गन है जो पिता के पेट में नहीं है जिसको गर्भाशे कहते है ये गर्भाशे आपके पेट के बिलकुल बीचों बीच हिस्से में चक्की चलाते समय सबसे ज़्यादा जोर वहीं है और गर्भाशे के बारे में आयुरुवेद के सारे रिसर्च और आधुनिक विज्ञान के सारे रिसर्च ये कहते हैं कि ये गर्भाशे के आसपास के एरिया में जितना हलन चलन हो उतनी इसकी flexibility है flexibility माने मुलाइमियत अंग्रेजी शाहिद आप समझ जाएंगे flexibility मुलाइमियत elasticity का मतलब जब चीज की जरूरत पड़े तो उसको तान देना जब जरूरत पड़े तो उसको संकुचित कर दे ये हमारे गर्भाशे का सबसे बड़ा गुण है इसी गुण के कारण बच्चे का जन्म होता है और ये गुण को बनाए रखने में सबसे बड़ी भूमिका है हलन चलन वहाँ आसपास माश पेशियां उनका हलन चलन रहे तो ये हलन चलन सबसे अच्छे तरीके से मैंने खुछ चला के देखा चक्की ये सबसे ज़्यादा पेट के हिस्से में होता है तब मेरे समझ में आया कि जो माताए नियमित रूप से चक्की चला रही है उनको सिजेरियन डिलीवरी नहीं हो रही है क्योंकि गरभाश है की इलास्टिसिटी मेंटेन है तो आसानी से बच्चा बाहर आ रहा है बिना किसी ऑपरेशन के तब मुझे ध्यान आया कि हमारी जो पुरानी माताएं है उनके आठाट ददस बच्चे होते थे कभी सुना नहीं कि सिजेरियन वो दाई आती थी गाओं की जो MBBS नहीं है MD नहीं है MS नहीं है और बच्चे करा के चली जाती थी ऐसे ही जैसे दाल पका के कोई चला गया या चावल पका के कोई चला गया हाँ ऐसे होता है तो हमने इस बात को जब ध्यान दिया तब मेरे मन में आया कि इसको थोड़ा और बड़ा रिसर्च करना चाहिए तो इसी चिन्नई में मेरे एक मित्र है उनकी पत्नी और वो मिलके 15-16 साल से इसी विशह पे काम कर रहे है कि बच्चे को बिना किसी डॉक्टर की मदद के या सीजर ऑपरेशन के बाहर कैसे लाया जाए तो उनका 15-16 साल का रिसर्च ये कहता है कि ये सिर्फ चक्की की मदद से ही हो सकता है और आयुरवेट तो यहां तक कहता है कि मा का गर्भ साथवे महिने तक चक्की चलाने की अनुमती देता है मा को साथवे महिने तक चक्की चलवाई जा सकती है आठवे महिने में नहीं फिर उसको बन कर देना अच्छा है और उतने साथ महिने की चक्की आपके लिए परियाप्त है कि वो बच्चा बिना सीजर के हो और जो बच्चे बिना सीजर के हैं उनके जीवन को आप देख ले और जो सीजेरियन है उनके जीवन को देख ले जमीन आस्मान का अंतर है सीजर बच्चे जादा बीमार है समय समय पे बीमारिया है जो बिना सीजर है वो सब स्वस्थ है, दुरुस्थ है, तंदुरुस्थ है ब्रेन का डवलप्मेंट भी उनका अच्छा है लॉजिक को डवलप करने की कैपिसिटी, कलपना शीलता उनमें दूसरे बच्चों से जादा है तो बागवट जी का सूत्र है, कि खाना बना तो अरतालीस मिनट में खाएं और खाना बनाने वाली जो वस्तुएं हैं, जिन में सबसे महत्वपूर्ण है आटा गेहूं का आटा, पंद्र दिन से ज़्यादा पुराना ना खाएं जवारी, बाजरी और मक्की का आटा साथ दिन से पुराना ना खाएं और वो ये कहते हैं कि रोज का हो तो सबसे अच्छा सुबह बनाएं और शाम को आटा इस्तेमाल हो जाए तो वो सबसे अच्छा ज्यादा दिन पुराना ना हो तो अब आप इसको अपने जीवन में कैसे उतारेंगे इस सूत्र को अगर संभव हो तो एक एक चक्की ले लीजे, संभव हो तो इससे कई फाइदे हैं आपको सबसे बड़ा फाइदा तो ये है कि आपके घर में माँ है, कोई बहन है उसको माँ बनने के समय ये बहुत मदद करेगी चक्की दूसरा आपका वेट कम करने में बहुत मदद करेगी चक्की अगर आपको एक्स्ट्रा वेट है और आप उसको लूज करना चाहते है तो पंद्रे मिनट सुबह चक्की चलाया परियाप्त है 15 मिनट सुबह अगर आपने चलाया तीन महीने बाद आप देखना 12 से 13 किलो वजन कम होगा आपका सिर्फ 15 मिनट की चक्की रामदेव जी चक्की चलवाते हैं के नहीं आप चलाते हैं के नहीं लेकिन वो चक्की चलाते हैं जिसमें कुछ होता ही नहीं है ऐसे ऐसे चलवाते हैं कि नहीं तो असलियत में ही चला लो कुछ तो आटा तो मिलेगा कम से कम आटा तो निकलेगा बाई प्रोड़क्ट यहां तो कुछ निकल ही नहीं रहा है बस ऐसे ऐसे चला लोगे अब आप बोलेगे जी चक्की कहा मिलेगी यह चक्की अभी भी मिल रही है, यहीं चेंड़ी में मिलेगी, पत्थर बानाने वाले बहुत लोग इस देश में हैं, जो अभी भी ये काम कर रहे हैं, लेकिन वो रो रहे हैं, कि राजी बहिए कोई खरीदता नहीं, हम क्या करें, हमारा सिल्बटा भी कोई खरीदता नहीं, तो मैंने संकल्प लिया है कि मैं बिक्वाओंगा आपकी चक्की, हाँ, और मैं उनका फोकट का मार्केटिंग मैनेजर हूँ, वो मुझे कुछ एक पैसा नहीं देते, लेकिन मैं उनके लिए मार्केट बनाने के काम में लगा हुआ हूँ, यह मार्केट बनाने में भागवट्टी जी की बड़ी मदद मिल रही है, तो आप चाहें तो एक चक्की ले लिजे, बहुत महंगी नहीं आती सस्ती है, 15 मिनट आप भी चलाएं, महिलाएं भी चला सकते हैं, पुरुष भी चला सकते हैं, इसमें ऐसा कुछ बेदवाव नहीं है, कि पुरुष ना चलाएं, महिला चलाएं, तो उनको थोड़ा एक्स्ट्रा गेन है, एक्स्ट्रा गेन माने, आपको जो एक्स्ट्रा ओर्गन है बॉड़ी में, यूट्रस वो पुरुष को नहीं है, इसको मदद मिलेगी, आपको फ्लक्सिबल बनाए रहे, और मैं आपको एक बहुत गहरी बात कहने आया, वो माताओं बेहनों को विश्व शुरूप से, उम्र के एक पड़ाओ में, जब आप 45 वर्ष के आसपास हो जाएंगी, तब आपको गरभाश है के बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन शुरू होंगे, सबसे बड़ा कॉम्प्लिकेशन तो यहीं से शुरू होगा, कि आपको मैनोपैस पीरिट शुरू होगा, मैंसी साइकल आपकी बंद होगी, मैनोपैस पीरिट शुरू होगा, और उस period में जितने complication हो सकते हैं वो बच्चे के जनम के समय भी नहीं होते कभी और कई complication तो ऐसे हैं जिनको कोई मा समझ भी नहीं पाती कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ अचानक से पसीना आएगा पूरा शरीर पसीने से भर जाएगा फिर थोड़ी देर में ठंड लगना शुरू हो जाएगी फिर थोड़ी देर में तम-तमा जाएगा चेहरा एकदम गर्मी flashes समझ में नहीं आता किसी मा को कि अभी थोड़ी देर पहले पसीना था अभी इतनी गर्मी आ गई और अभी इतनी ठंडी लगने लगी इतने variation होते हैं minute minute में variation होते है मन आपका इतना depression में चला जाएगा इतना अवसाद में चला जाएगा कि दुनिया बिलकुल बेकार है इसमें क्या करना जिंदा रहके ये depression तनाव मन में होगा अवसाद मन में होगा और ऐसे ऐसे complications बनते जाएंगे कारण उसका एकी है कि कुछ hormones आपके शरीर में बनना बंद हो जाएंगे वो आपके लिए बहुत जरूरी है अब hormones बनेंगे ही नहीं तो फिर मुश्किल है ये सब आती है तो भगवान की व्यवस्था ऐसी है 45-50 साल की उमर में हर मां को दूसरा जनम लेना पड़ता है ऐसा कहा जाता है तो ये जो दूसरे जनम की समस्याएं हैं इनको जिन्दगी में खतम तो नहीं किया जा सकता लेकिन बागवटी जी कहते हैं कि इनको कंट्रोल करके रखा जा सकता है अब मैं तीसरे सूत्र पे आ रहा हूँ तीसरा सूत्र विशेश रूप से माताओं बेहनों के लिए वो कह रहे हैं कि माताओं और बेहनों की मासिक धर्म बंद होने के बाद की जो अवस्था है इसमें पर्मानेंट कोई क्योर नहीं है क्योंकि जो हार्मोन बनना बंद हो गए वो तो होई गए उनको बाहर से भी नहीं डाला जा सकता लेकिन बागवटी जी ये कहते हैं कि उसको कंट्रोल करके रखा जा सकता है तो वो कहते हैं कि कंट्रोल करके रखने में मा के रसोई घर के जो उपकरण है उपकरण, instruments, इनकी मदद आप ले सकते हैं तो रसोई घर का उपकरण सबसे अच्छा, मैंने का चक्की, इसकी मदद ले सकते हैं, और दूसरा एक उपकरण और है रसोई घर में, सिल बट्टा, मसाला पीसने वाला जो सिल बट्टा है न, ये दूसरा बड़ा उपकरण, अगर आप मैंने सिल बट्टा चला के देखा, त पेट पे ही आता है चक्की चलाने में भी सबसे ज़्यादा जोर पेट पे आ रहा है तो रिशी मुनियों ने ये चक्की का आविशकार जब किया होगा और सिल्वट्टे का आविशकार किया होगा तो किसी मा को ध्यान में रखकर ही किया होगा ये पक्का है अब नियमित इडिकेशन 45 साल के बाद कम रहने ही वाले हैं आप उनको दवा खाखा के कम करें तो दवाओं के साइड इफेक्ट्स है ज्यादा दवाओं के साइड इफेक्ट है कि मोटापा बढ़ेगा एक HRT टेक्नीक है हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी ज्यादा तर माता हैं उसमें जाती हैं 45-50 साल की उमर में हाथ जोड़कर विंती है कि कभी न जाए और अगर आप गए उसमें तो आपके वजन को कोई भी दुनिया का भगवान नहीं बचा सकता बढ़ने से बढ़ेगा ही क्योंकि हार्मोन रिप्लेस्मेंट थेरेपी में जो मेडिसन है वो सब मेद देरे चक्की 15 मिनट से जादा जरूरत नहीं है 15 मिनट में जितना गेहूं पिस गया जितना चना डाल पिस गया अच्छा है फिर आप बोलेंगे हमारे यहां तो एक एक घंटे चलाते थे वहाँ उस समय शायद लोगों का शरीर भी इतना मजबूत था तंदुरुस्ती भी घी दूद भी अच्छा खाने को मिलता था तो एक एक दो दो घंटे चला सकते थे आज के समय को ध्यान में रखते हुए 15 से 20 मिनट भी आपने चलाया या तो सिलबटा या तो चक्की तो जिंदगी आपकी एकदम सुरक्षित और निरोगी रहने वाली है तो विज्यान के सा रसोई सबसे ज़्यादा इस देश में जुड़ा हुआ है तो तीन सूत्र अभी तक मैंने आपको बागवट जी के बता दिये और इन तीन सूत्रों में एक छोटी सी जानकारी और कि आप पुरुष भी चाहें तो जिनको पेट अगर बढ़ा हुआ है और आप चाहते हैं कि यह कम हो तो आप भी पंद्र मिनट चक्की चला सकते हैं सुबह सुबह आप भी चाहें तो सिल्बटे पर चट्नी बना सकते हैं अगर आपने भी चक्की चलाई और सिल्बटे पर चट्नी बनाई तो आपकी चट्नी तो बनेगी ही और आटा तो पिसेगा ही आपका जो पेट पर आप लिखवा लीजे मुझसे हजार रुपए का हो या लाख रुपए का स्टामपेपर दुनिया का हर एक डॉक्टर इस बात से सहमत है वो बोलता नहीं बात अलग है कि जिमनेजियम में जाकर कभी भी किसी का पेट अंदर जाता नहीं और थोड़े दिन के लिए गया और आपने जाना बंद किया तो ज़्यादा बाहर आता है क्योंकि जिमनेजियम की जो एकसरसाइजिस है और वहाँ जो एकसरसाइजर रखा है मशीन वो आप से मेल नहीं खाती आप पता है क्या मेल नहीं खाती जिमनेजियम की सभी मशीने ज्यादा स्पीड वाली है और चक्की और सिल्बटा ये स्पीड कम है धीरे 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 हमका हमारी जो तासीर है वो कम स्पीड वाले उपकरणों के साथ ज्यादा है क्योंकि हम गरम देश में रहते हैं गरम देश के लोगों में आप जानते हैं स्वाभविक रूप से वायू का प्रकोब ज़्यादा होता है शरीर में ये कल मैं और इस बिस्तार से बात करूँगा वायू माने वात, पित और कफ शरीर में तीनों है गरम देश के लोगों में वायू का प्रकॉप स्वाभाविक रूप से जादा होता है अब वायू का प्रकॉप जादा है तो हर चीज ऐसी करनी चाहिए जो धीमे हो जादा तेज करेंगे तो वायू और बढ़ेगी इसलिए भारत में ये कहा गया है कि डांस करना है तो धीमे धीमे करो इसलिए यहां के जो डांस है ना उनके स्टेप्स जैसे भरत नाट्यम जैसे कत्थक, कत्कली, ओडिसी, कुचीपुडी ये सब डांस के स्टेप आप देखो स्लो है, स्लो और यूरोप में बिल्कुल उल्टा है, ठंड बहुत है, जादा ठंड के देशों में क्या होगा कि वायू बिल्कुल उल्टी स्थिती में होती है, बहुत ही कम होती है शरीम और पित और कफ बहुत बढ़े हुए होते तो वायू बढ़ानी है उनको पित और कफ को समान रखने के लिए तो हर चीज वो फास्ट करेंगे उनके डांसेस बहुत फास्ट होंगे आप देखो रशियन बहले होता है न क्या फास्ट स्टेप्स वो करते क्योंकि वो उनके लिए आवश्चक है नहीं करेंगे तो मर जाएंगे तो उनका डांस फास्ट होगा हमारा सलो होगा उनकी हर चीज की स्पीट स्पीट फास्ट होगी हमारी सलो होगी इस लिए हमने चक्की बनाई सिल्वट्टा बनाया, बेलगाड़ी बनाई क्योंकि हर चीज हमें slow चाहिए बात हमारा बढ़े नहीं speed से बात वढ़ता है ध्यान रखिए इस बात को बैल गाड़ी क्या है? पईया ही तो है मुख्य क्या है? पईया है ना तो पईये का invention सबसे पहले भारत में हुआ दुनिया में लेकिन हमने वो बैल गाड़ी में लगाया हवाई जाज में नहीं लगाया हम भी चाहते तो हवाई जाज का पईया बना सकते थे जिसने सबसे पहला पईया बना आया है दुनिया में वो हवाई जाज का भी बना सकता था लेकिन जरूरत नहीं अपने को अपने को जरूरत बैल गारी की ही है क्योंकि ये सलो है सलो इसलीए कि बैल जो खींच रहा है उसके शरीर को वाईू का प्रकौप gallons ना बढ़े हमारे हां मनुष के लिए जितना सोचा गया बैल के लिए भी उतना ही सोचा गया क्योंकि बैल और मनुष्य बराबर है हमारे हैं, अलग नहीं है, हिस्सा है हमारा, परिवार का हिस्सा है, तो बैल जब बैल गाड़ी को खीचे, अगर गाड़ी फास्ट है, तो बैल को फास्ट दोड़ना पड़ेगा, तो बैल की वायू बढ़ेगी, और वायू बढ़ने से म पहिया जितना छोटा होगा, इस पीड उतनी जादा होगी. Number of rotations होंगे ना per minute, जिसको आप R, P, M, rotations per minute, जितने जादा होंगे, इस पीड उतनी होगी, तो rotation जादा करने के लिए छोटे पहिये ही चाहिए, इसलिए हवाईजाज में छोटे पहिये हैं. हमको इस पीड जादा करनी ही नहीं है, क्योंकि वात बढ़ाना नहीं है अपने शरीर का, इसलिए हमने बैल गाड़ी का बड़ा पहिया बनाया. अब हमने बैल गाड़ी बनाई तो पिछड़े नहीं है, और उन्होंने हवाईजाज का पहिया बनाया, तो अगड़े नहीं हैं. उन्होंने अपनी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया, हमने हमारी मजबूरी का समाधान करने के लिए बनाया. वो जो कहते हैं न, invention is the mother of necessity. हमारी जरूरत थी, कि वात हम कम रखें, अपने शरीर में, और जानवरों के शरीर में, क्योंकि गरम देशों में वात वैसे ही बहुत बढ़चा है, तो इसको कम रखने के लिए, इसलिए सिल बटा है, धीरे धीरे चलता है, और वो जो आपके घर में है, मसाला पीषने वाली मशीन, mixi, एकदम fast, ये यूरोप के लिए है, आपके लिए नहीं है, हमारा तो वो धीरे धीरे वाला ही अच्छा है, चक्की धीरे धीरे चलती है, यूरोप से आई हुई चक्की, बिजली की जो है न, एकदम fast चलती है, अब मैं जो एक बात कहना चाहता हूँ, जो चार साल से, पास साल से हम कर रहे है, हमारा एक केंदर है, भीलवाडा हूँ, वहाँ हम चक्की चलाते है, भीलवाडा केंदर हमारा, भारत का सबसे अच्छा केंदर है, आज की तारीक में, आगे और कोई बन जाए, चिन नहीं में तो शायद भगवान सुन लेगा, भीलवाडा केंदर में, आप में से कोई भी राजिस्थानी हो, तो हमारा केंदर जरूर देखने जाए, भीलवाडा में नागोरी गार्डन है, वहाँ पर हमारा केंदर चलता है, उसका नाम है स्वानन्द, हमारे सभी केंदरों का नाम स्वानन्द है, हमारा ब्रेंड नेम स्वानन्द है, तो उसकेंदर में हम चक्की चलाते हैं, चक्की चलाकर गेहूं का आटा बनाते हैं, जवारी का आटा, और बाजरी का आटा, सब तरह के आटे, और वो आटा भील वड़ा के सौ परिवार सवासो परिवार के लोग नियमित रूप से लेके जाते हैं और खाते हैं वो सौ सवासो परिवारों का सारा डाटा बेस हमने बनाया है अब वो सौ सवासो परिवारों को चार साल चक्की का आठा खिला खिला के हम पूछते रहते हैं भई क्या हो रहा है तो कहते हैं एसिडिटी खतम हो गई और क्या हो रहा है कहते हैं जी गुटने का दर्द कम हो गया और क्या हो रहा है नीद अच्छी आ रही है और क्या हो रहा है पित्त की बीमारियां कम हो गई है और क्या हो रहा है वो कहते है जी ब्लड प्रेशर भी कम हो रहा है तो ऐसी 28-30 बीमारियों पर हमारी नजर है और 4 साल में हर बीमारी के बारे में वो कह रहे है कम हो रही है कम हो रही है कम हो रही है मैंने का कुछ बढ़ रह आटा मैं पूछा आप बताओ जी आपका observation क्या तो उनका ये जो चक्की का आटा इसकी रोटी इतनी नरम होती है और वो जो बाजार का आटा लाते हो उसकी रोटी थोड़ी ही देर में कड़क होती है और वो कहते हैं कि हमारे घर के लोग जब से ये चक्की का आटा या दो रो लोग भी अच्छे से खाते हैं अब वो ये कहते हैं जी एक केंदर से दो कर दो क्योंकि उसकी पूर्ती नहीं हो पा रहे एक केंदर सौ घरों का ये आटा बना पाता है रोज क्योंकि पंदर बीस महिला हैं वहां चक्की चलाती है हम दूसरा बनाने की सोच रहे हैं तीसरा बनाने की सोच रहा है张 एक दिन वहने सोचा कि यह रास्ता Saat गडवण है कि अगर अब ऐसे केंद्र बनाते जाएं तो यह रास्ता तो गडवण एDe इसमें तो अंत में हम कहां फस जाएंगे जगे-जगे केंद्र बना के हम तो फस नहीं वाले हैं कि भाई अब हाथ का आटा बना के दे दो तो ये तो हम बिजनिस में नहीं जाना चाहते हमारा उद्देश ये है कि हर घर में आटा बनाने की चक्की आ जाए तो अब हमने वहाँ चक्की रखवाना शुरू किया, आप ले जाओ जी, अपने घर में ये चक्की से आठा बना लो, आप भी स्वस्त रहेंगे, घर भी स्वस्त रहें, तो वो ही मेरी आपको विनंती है, कि घर में चक्की वापस लाइए, और सिल बटा भी वापस लाइए, म आखरी बात ये है, मैं आपको विनंब्रता पूर्वक जो कहना आया, वो ये, कि आपके रसोई में, पिछले 20-25 वर्षों में जो बदलाओ आया, रसोई में, 20-25 वर्षों में, हमारे बीमारियों का सबसे बड़ा कारण वो बदलाओ है, रसोई बीमारियों का कारण नहीं ह रसोई तो बागबटी जी कहते हैं दुनिया का सबसे पवित्रिस्थान सबसे पवित्रिस्थान लेकिन उसमें बदलाओ आ गया बदलाओ क्या आया? पहले चक्की होती थी, सिल्बटटा होता था, अब मिक्सी आ गई या तो हमने कोई मशीन ले ले और अब तो मशीने रोटी बनाने के भी आ गए रोटी बनाने के भी मशीन अमनल तो रसोई घर में जितनी हमने बदलाओ लाया टेक्नॉलजी कल ये सब बदलाओ ने हमको बीमार बनाया माताओं को तो ज़्यादा बीमार बनाया मैंने पिछले 20 साल की जितनी रिसर्चिज है रसोई घर से जुड़ी हुई इन सब को ध्यान से देखा तो पता चला कि हमने विकास के नाम पर अपने ही घर को बीमार बनाने की क्रिया शुरू की है और रसोई घर में जितनी चीज़े हैं उन्होंने महिलाओं का शरीर शरम घटाया जैसे वाशिंग मशीन आ गई इसने आपका शरीर शरम घटा दिया चक्की आ गई उसने बिजली की चक्की आई उसने आपका शरीर शरम घटाया सिल्बटे का शरीर शरम आपका घटा मिक्सी के आने से हर जो चीज आई है ओवन आया आपके हाँ माइक्रोवेव ओवन आया फिर ये फ्रिजा इसने आपका शरीर श्रम घटाया और शरीर श्रम घटाने के लिए नहीं है बागबटी जी कहते हैं कि शरीर श्रम घटाने की एक ही उमर है साठ के बाद जब आप साठ के हो गए तब आप शरीर श्रम कम करते जाएए साठ साल तक तो शरीर श्रम कम करने की जरूरत नहीं अठारे से लेकर साठ साल तक शरीर श्रम चाहिए ही शरीर श्रम चाहिए तो थोड़ा थोड़ा श्रम आप करते रहें अब तो हमने पोचा लगाने वाला भी मशीन ले आया जाडू लगाने वाला भी मशीन ले आया रोटी बनाने वाला भी मशीन आ गया चटनी बनाने वा कैसे हो गए जिंदगी का रस चला गया आनंद चला गया पहले घरों में काम करते समय जो रस था आनंद था वो सब चला गया कैसे चला गया मैंने बच्पन का मुझे याद है माताएं बहने काम करते करते बहुत सारे गीत गाती थी गीत गाती थी अब वो कामी बंद हो गया तो तो अब क्या करते हैं जो सिनेमा के गीत हैं उनका सीडी लगा के चला देते हैं घर में बच्चा पैदा हुआ तो चोली के पीछे क्या तो चीज बड़ी है मस्त मस्त आती क्या खंडाला तो जाती क्या खंडाला ये घर में बजाए जा रहे हैं कब जब बच्चा पैदा हुआ क्योंकि मां को बच्चा पैदा होने के समय के गीती याद नहीं है क्योंकि वो गीत गाने के लिए जो समय मिलता था काम करते करते वो समय चला गया तो गीत चले गए शादी के समय क्या-क्या गीत गाये जाते थे याद नहीं है अब तो वो डीजे ले आते हैं और वीजे पता नहीं क्या-क्या उसको बोलते हैं बड़ा साउंड बॉक्स और लगा दिया और ऐसा शोर कान फोड़ने वाला जिसकी न सूर न ले न ताल तो हमारे यांग काम में आनन्द था देखिए मैं आपसे विनमरता पूर्वक एक बात कह सकता हूं कि भारत की कोई भी मा शरीर श्रम से ठक सकती है बोर नहीं हो सकती ये शब्द बोरियत भारती ये शब्द नहीं है ये अंग्रेजों का शब्द है हिंदी में वैसे का वैसे ही हमने ले लिया बोर होना जी हम क्या कर रहे हैं बोर हो रहे है आजकल के बच्चों को मैं बहुत सुनता हूँ जी क्या कर रहे हैं बोर हो रहे हैं अब बोर हो रहें तो करें क्या? तो ले देखे, वो एक टीवी है, चालू कर दिया, उसमें पोगो देखो, बोगो, अब पोगो में क्या है? वो और जादा बोर हो जाओ, तो पोगो की जगह कोई दूसरा देखो, लोगो, या तीसरा देखो, वो सब आपको बोरियत में ही ले जाएंगे क्यों क्योंकि इसमें interaction कुछ नहीं है सब कुछ one-sided है और गीत गाने में interactive है ये एक side नहीं है ये multi-sided है तो हमारी माताई गीत गाती थी हर समय के लिए गीत बने हैं पापड बना रही हैं बड़ी बना रही हैं उस समय के गीत अलग है मसाला पीस रही हैं उस समय के गीत अलग है शादी के लिए मसाला पिस रहा हैं उस समय के गीत अलग है शादी के लिए पापड और बड़ी बन रही हैं उस समय के गीत अलग है ये गीत इकठे आजकल मैं कर रहा हूँ हजारों की संख्या है गीतों की लेकिन इनको लिपी बद्धम नहीं कर पाई किताबे नहीं छपी इनकी नोट बुक्स नहीं बनी तो धीरे-धीरे खतम हो रहे है या तिरोहित हो रहे है इन गीतों में जो सुर है जो ले है जो ताल है वो हर मा के लिए आसान है हर मा उस सुर और ले और ताल में गा सकती है अवाज का पिछ उपर नीचे हो सकता है लेकिन सुर ले ताल वो सबको एक जैसा है मालूम है उत्तर सेदक्षन पूरब से पश्चन दान की पौधे लगा रहें तो अलग गीत है दान काट रहें तो अलग गीत है दान को घर ले जा रहें तो अलग गीत है हमारे यहां हर काम के साथ गीत और संगीत है क्योंकि बोरियत ना आए और आज जो आधुनिकता में से निकला है मौडरिनिजम में से निकला है इसने सब कुछ खटम कर दिया तो बोरियत ही आएगी समय आपका ले लिया तो बोरियत आएगा तो बागबटी जी कहते है कि आपका जीवन ये अब उनका पाँछवाँ सूत्र है आपका जीवन जहां आप रहते हैं जहां आप रहते हैं माने आप अद्रास में रहते हैं तो यहां की जो आबो हवा है जो यहां की तासीर है उसके हिसाब से चलना चाहिए राजिस्थान में रहते हैं तो वहां की आबो हवा तासीर से चलना चाहिए तो हर आबो हवा और तासीर में खास तरे के गीत, खास तरे का संगीत, खास तरे का श्रम, ये हजारों साल पहले बना और विक्सित हुआ है, ये वापस आएगा, मुझे इसके बारे में थोड़ी शंका होती है, लेकिन हम प्रयास करेंगे, तो जरूर वापस आ सकता है, इतना मुझे बागवट्ट जी के पा सूत्र बताऊंगा, अगले 28 तक, अभी तक 5 बताए, कोई शवाल पूछना चाहें, जी पूछे, आथ उठाईए, और मेरी विन्ती है भाईया, कोई उठके ना जाए, प्लीज, थोड़ी देर रुकिये, ये सवाल हो सकता है, आपके भी काम के हो, जरूरी नहीं है कि जिनो पूछा उनी के काम के हो सकता, आपके भी काम के हो, थोड़ी देर सब रुकिये, प्लीज, हाँ, आप महरबानी करके इन 5 सूत्रों को करम से एक बार पसादे, अगर कागज पहन है तो लिख लीजे, कौपी है तो लिख लीजे, डाइरी है तो लिख लीजे, और मैंने आप स कल भी कहा था, आज फिर कह रहा हूँ कि नहीं लिख पाएं, तो भी चिंता मत करिये, ये सब सूत्रों की पुस्तकें बरपूर मात्रा में आ गई है, एक भाई कौन लेके आए, उनका मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, ट्रांस्पोर्ट में जाके, अंजनी कुमार जी है हाँ, बहुत धन्यवाद आपका, ये अंजनी भाई, हमने कई पुस्तकें ट्रांस्पोर्ट से भेजी थी, वो आ गई है, यहाँ पीछे हैं, भरपूर मात्रा में, ये सब सूत्रों में, विस्तार से हैं, मैं तो शौर्ट में बता रहा हूँ, आप वो भी ले जा सकते हैं, बाहराज स्टॉल पर भरपूर पुस्तक है, हाँ, पाच सूत्र फिर से बताता हूँ, सबसे पहला सूत्र जो मैंने कल कहा था, कि भोजन को बनाते और पकाते समय, सूरी का प्रकाश और पवन का इसपर्ष ना मिले, तो वो भोजन नहीं करना, अब सूरी के प्रकाश और प सूत्र था, बागवट जी का, कि खाना पकने के 48 मिनट के अंदर खाना, खाना पकने के 48 मिनट के अंदर खा लेना, बचना नहीं चाहिए, दूसरा सूत्र, वो मैंने विस्तार से समझा, तीसरा सूत्र था, कि खाना बनाने का जो सामान है, जैसे गेहूं का आटा, चने का आ आटा या तो बाजरी मक्की वगड़ा वगड़ा तो गेहु पंदरे दिन क्या मने गेहु का आटाः पंदरे दिन पुराना तक खा सकते हैं और यह जो मोटे अनाज कहे जाते लृज्शुरी है मक्की है ये साथ दिन पुराने से जादा ना हो मतलब यह है कि घर में 15 दिन से पुराना आठा नहीं रखना सीधा सा सूत्र है हर 15 दिन पे नया आठा आता रहना चाहिए उतना ही आठा पिस्वाईए ना जितना जरूरत है आप चक्की लाते हैं तो बहुत अच्छा नहीं लाते हैं चक्की पर जो आठा पिस्वाई कर ला रहे हैं वो 15 दिन से ज़्यादा पुराना ना ऐसा आप अपने घर में नियम बनाए तो यह तीसरा सूत्र है चौथा सूत्र है बागवट जी का जो मैंने आपको समझाया कि आप अपने शरीर श्रम को 60 साल की उम्र तक कम मत करिये मतलब यह है उन्होंने एक उम्र बनाई है बच्चा जब पेदा हुआ और 18 साल तक उनका एक कैटेगरी है 18 साल से ले के 60 साल उनकी दूसरी कैटेगरी है और 60 साल के बाद 100-100 साल उनकी तीसरी कैटेगरी है तो बागवट्टी जी का सूत्र ये है कि 60 के आगे की जो कैटेगरी वाले लोग है 60-100 सवासुद इनके जीवन का श्रम कम होते जाना चाहिए उम्र के साथ कम होते ही जाना चाहिए ये ज़्यादा श्रम ना करें तब ही अच्छा है इनको आराम ही करना है तो 60 से आगे की उम्र वाले श्रम को कम करते जाएं उम्र के हिसाब 18 से 60 के बीच के जो लोग है ये अपने श्रम को थोड़ा थोड़ा बढ़ाएं 18 से 19 में थोड़ा जादा 19 से 20 में थोड़ा जादा 20 से 20 में थोड़े जादा ये है और 18 से और एक साल वाले माने जिनका जनम हुआ है और 18 साल वाले इनके लिए उन्होंने कहा है कि इनकी उम्र जो है ज्यादा श्रम करने की वहाँ है जो इनको खेलने के रूप में है आप वो माने की श्रम है जैसे बच्चा खेल रहा है यह उसका श्रम है तो आप उनको ज़्यादा खेलने दीजिए मतलब यह है कि 18 साल से कम उमर के बच्चों को खेल कूद ज़्यादा करने दीजिए वो उनका श्रम है 18 से 60 की उमर में ऐसा श्रम जिससे उत्पादन भी होता हो चक्की चलाई तो आटा बन गया सिल्बटा चलाया तो चट्नी बन गयी माने उत्पादन कुछ न कुछ हो तो उत्पादक श्रम 18 से 60 के बीच में कम मत करिए 60 के बाद इसको कम करते जाए और 18 से एक साल के बीच के बच्चों को उत्पादक श्रम मत कराई यह है और आखरी सूत्र माने आज के हिसाब से आखरी सूत्र कि आप अपने जीवन में तासीर का ध्यान रखिए आबो हवा का ध्यान रखिए बातावरण का ध्यान रखिए जहां आप रह रहे माने भोगोलिक परिस्थती एक शब्द में मैं अगर कहूँ तो आपकी जो आबो हवा है इसका ध्यान रखिए इसका ध्यान कैसे रखना मैंने आपसे उधारन के लिए उप में कहा था कि भारत गरम देश है और कनाड़ा ठंडा देश है गरम देश के लोगों में हमेशा वात की प्रबलता रहती है शरीर का दोश है अब उसको क्या हमेशा कम रहेगा इसलिए भारत के लोगों को वात के रोग सबसे जादा है बागवटी जी कहते हैं कि भारत के लोगों को लगवग 70-75 प्रतिशत रोग वात के हैं 12-13 प्रतिशत रोग पित के हैं और 10 प्रतिशत रोग कफ के हैं कफ के रोग हमारे यहां सबसे कम हैं पित क के थोड़े जादा वात के सबसे जादा क्योंकि हम गरम जगे रहते हैं तो आप ध्यान रखिए कि गरम जगे में ऐसे काम मत करिए जिससे वात बढ़े जैसे मैं आपको एक उधारन दूँ माफ करिएगा ये उधारन देते हुए आप दौर लगाते हैं रणिंग इसमें वात सबसे जादा बढ़ता है हमारे आज कल एक फैशन आया मौर्निंग में दौड़ो दौड़ना नहीं है चलना है चलने और दौड़ने में अंतर आप समझते हैं दौड़ने में ऊर्जा बहुत शरीर की गरमी बहुत शरीर की बढ़ेगी और वात को बढ़ाएगी वात बहुत जल्दी आपके ठकेंगे आप देख लो जितने हिंदुस्तान के रनर है ना रनर सौ मीटर दौड़ने वाले 200 मीटर 35 साल के बाद किसी के घुटने काम नहीं करते सब बैठ गए मिलखा सिंग को मैं मिलाओं वो कहते हैं यार उस समय जो मैं दौड़ गया न अब पता में निग्वाक के लिए जाओ रनिंग के लिए मत जाओ जाओ जाओगे तो बात बढ़ेगा बात बढ़ेगा तो तकलीफ Hayır तो geri Finance आग जहां रहते हो всю GOT हा की आबो हवा और तासीर को ध्यान में रखो हमारी आबो हवा गरम में बात बढ़ता है यह याद रखो तो बात बढ बढ़ेगा तो वो उसका ध्यान रखें जो कनाडा में रहते हैं अमेरिका में कि कफ मत बढ़ने दो अब बात ना बढ़े हमारा कफ ना बढ़े यूरोप और अमेरिका वालों का तो सारी दुनिया निरोगी पित्त जो है वो सम्मे वैसे भी रहता है पित जो है ज़्यादातर सम्म ही रहता है तो ये पांचवा सूत्र है तो ये पांच सूत्र मैंने फिर से आपको बता दिया राजीव जी आपके प्रथम सूत्र के अनुसार सोलार कुकर कितना उप्योगी है बहुत अच्छा सवाल है मैं इंतिजार कर रहा था कोई पूछे देखिए मेरे प्रथम सूत्र के अनुसार सोलर कुकर सबसे ज़्यादा उप्योगी है क्योंकि बागवट जी क्या कह रहे है सूरिका प्रकाश पवन का इस पर अब सोलर कुकर एक ऐसी अद्भुत चीज़ बनी है या बनाई गई है जिसमें सूरिका प्रकाश सबसे ज़्यादा तो सोलर कुकर का खाना बहुत अच्छा लेकिन कौन सा सोलर कुकर देखिए एक सोलर कुकर ऐसा आता जिसमें डब्बे को बंद करके खाना बनाने के लिए रखते हैं ना वो सब अल्यूमिनियम के डब्बे हैं वो ध्यान रखिएगा आपने देखा ना सोलर कुकर में वो डब्बे बंद करके हम रखते हैं और कल मैं कह चुका हूँ इस बात को के अल्यूमिनियम दुनिया का सबसे खराब मेटल है जिसमें खाना नहीं रख सकते तो सेलर कुकर as a technology अच्छी है लेकिन उसके वैसल्स चेंज करें तो अल्यूमिनियम के वैसल जब तक है तब तक ये सेलर कुकर का खाना जहर जहर है लेकिन सिद्धान रूप में सेलर कुकर भारत के हिसाब से सबसे अच्छी टेकनॉलोजी है तो आप बोलेंगे फिर कोई वैसल बदल के उसमें रखे रखिये पीतल के रखिये कांसे के रखिये तो वो ये कहते हैं सोलर कुकर बनाने वाले के टाइम ज़ादा लगता है मैं उनसे कहता हूं टाइम का बचाने का चक्कर छोड़ दीजे क्योंकि यहाँ टाइम बचाएंगे तो दूसरी जगे जाएगा हॉस्पिटल में तो जैसे ही सोलर कुकर में वैसल आ जाए पीतल के कांसे के आप उनका जरूर इस्तेमाल करिए वो विग्यान के हिसाब से बागवट के हिसाब से सबसे उत्तम है जब तक Aluminium है तब तक मत करें मेरी एक विंति है आप मुझे सर मत कहिए या तो बहाई कहिए राजीब भाई कहिए कुछ भी कहिए सर मत कहिए सारे नए innovations पे आपने बोला तो आपने refrigerator के बारे में बोला megorrow oven के बारे में बोला पर आपने air conditioner के बारे में नहीं बोला because even that gives CFC उसमें भी CFC छोड़ते है वो में अभी पूरा नहीं हुआ कल और पर्फ्यूम्स बोलूँगा कल परसों अभी 28 तक ये विशे आएगा बागबट का सूतर आएगा उसके reference में मैं बोलूँगा पादर नियराजी भाई आपके दूसरे सूतर के इसाब से 48 मिनिट में खाना खा लेना चाहिए पर जो बच्चे स्कूल सुबह चले जाते हैं और शाम को घर आते हैं उनका हम क्या चाहिए बहुत अच्छा उसके लिए मैं एक विकल्ब बताता हूँ जो बच्चे आपके सुबह सुबह स्कूल चले जाते हैं उनके लिए ये सूतर कैसे अपलाई होगा मेरी विंती है कि बच्चों को खाना खिला के स्कूल बेजिए आप बोलेंगे जी खाते नहीं है मैं आपको इसका तरीका बता देता हूँ कैसे खाएंगे वो खाना हमारे शरीर की अपनी एक साइकल है और वो साइकल ये है कि कोई भी खाना खाएं तो उसके आठ घंटे के बाद ही भूख लगेगी आपको ये शरीर का अपना नियम है तो बच्चों के ऊपर भी यही नियम है पुरुषों के ऊपर इस्तरे सब के ऊपर तो साइकल शरीर की ये है कि खाने के आठ घंटे के बाद ही भूख लगेगी तो एक रात पहले का खाना उनको उस समय खिला दीजे कि सुबह तक आठ घंटे पूरे हो जाए मने अगले दिन शाम कोई खाना खिला दीजे रात को मत खिलाई शाम को 6 बजे तक अगर आपने खाना खिला दिया 6 बजे तक तो 8-9 बजे तक सोने की नीद उनको आई जाएगी क्योंकि डेड़ घंटे के बाद जैसे ही खाना पचके रस में बदलता है बॉडी का बलड प्रेशर अपने आप बढ़ना शुरू कर देता है और बलड प्रेशर बढ़े तो नीद आनी ही है रुक नहीं पाएंगे आप तो शाम का खाना 6 बजे उनको खिला दीजे 8 बजे तक नीद आ जाएगी और 6 बजे से 8 घंटा गिनेंगे तो सबेरे 4-5 बजे तक वो पूरा हो जाएगा तो 4-5 बजे के आसपास जब वो सो कर उठेंगे तो इतनी तेज भूख लगी होगी कि आप रोटी दाल चावल खिला दो वो खा के चले जाएगे आपको थोड़ा बदल ये करना है कि रात को हम बच्चों को 10 बजे खाना खिला रहे है या 11 बजे खिला रहे है उसके 2 घंटे के बाद रस बन रहा है तो 1 बज जाएगा 3-4 बजे तक आधा खाना पचा आधा नहीं पचा सबेरे उठने पर भूख लगेगी कैसे तो आप शाम का खाना जल्दी खाने लगिए माने सब लोग जैनी हो जाईए हाँ परोक्षुरूप से मैं ये कहता हूँ कि जैन धरम आप पालन करें वो महत्तुका है धारन करें वो महत्तुका है उतना नहीं है आप आचारी श्री को बंदन करें बहुत अच्छा नहीं करें तो शाम का खाना तो 6 बजे खालें तो आप आचारी श्री के बंदन से भी बड़ा काम करेंगे वो आचारी श्री भी यही कहते है शाम का खाना जल्दी खाओ तो आप थोड़े जैनी हो जाईए आपका भी खाना नहीं है बहुत अच्छा है लेकिन रात का बंद कर दीजे बच्चों को रात का खाना बिलकुल बंद कर दीजे मैं आपको विनमरता पूरवक कह रहा हूँ इसको मैं कल या परसों बहुत विस्तार से समझाऊंगा पूछ लिया आज आपने इसलिए कह रहा हूँ रात का खाना बिल्कुल बंद कर दीजे क्योंकि बागवट्टी जी का ये जो पहला नियम है न ये अभी मैंने आधा ही बता सूरी का प्रकाश और पवन का इसपर्ष हर समय वो कहते हैं खाते समय, पीते समय रहना ही चाहिए अब 6 वजे के बाद तो सूरी प्रकाश रह नहीं सकता और आप जानते हैं सूरी प्रकाश का सबसे बड़ा परिणाम है विटेमिन डी का निर्मान सूरी प्रकाश में ही विटेमिन डी बनता है तो जब तक ये सूरी प्रकाश है तब तक खाना खाए तो विटेमिन डी मिले और बच्चों को विटेमिन डी सबसे ज़्यादा चाहिए इसलिए बच्चों को तो रात का खाना बिल्कुल बन करिए शाम छे बजे खिला दीजे सुबह साथ बजे जब स्कूल जाएंगे कोभी का पराठा अलू का पराठा जितना पराठा पूड़ी जो जो पकवान सब सुबह सब सुबह दुपहर का खाना थोड़ा कम और रात का बिल्कुल कम शाम का बिल्कुल कम तो बच्चों को भरपेट खाना खिलाके स्कूल बेजिए लंच बॉक्स की जरूरत नहीं है ज सारे जानवर, सारे पक्षी उठते ही खाना खाते हैं, आप देखो, चिणिया है, सुबह सुबह खाने पे लग जाएगी, गाये बैल, भैस, बक्री सब सुबह खाने पे लग जाएगी, क्योंकि वो शाम को सूरी के बाद खाना नहीं खाते, कोई गाये रात को खाना नहीं खा तो भारत की तासीर ऐसी है इस तासीर को ध्यान में रखकर रात का खाना जल्दी करिये सुबह भरपूर भोख लगे और निवेदन इतना ही है कि खाली पेट बच्चों को कभी स्कूल मत भेजे खाली पेट तो कभी मत भेजे आपने कह दिया जी दूद पीके गया दूद पीक बंऄ नहीं है तो सॉलिड सुबह सुबह शरीर में जाना बहुत इंखए है अगर भरविष्य में आप उसको एकीडिप लेटी अलसर बचाना चाहते हैं तो हाँ पील से अगर परिवर्तन बेमानी नहीं है तो ऐसे कौन से परिवर्तन है जिसे हम अपनाएं और ऐसे कौन से परिवर्तन है जिसे हम ठुकरा है उस पर जरा हुजाएं अच्छा सवाल देखिए दुनिया में हर समय परिवर्तन होते हैं ये प्रकरती का नियम है और यही जीवन है ये बिलकुल सही बात है लेकिन हमें ध्यान ये देना है कि कौन से परिवर्तन हमारे अनुकूल है और प्रतिकूल है बस इतना ध्यान देना है अब इस बात को बाग परिवर्तन होगा वो आपके अनकूल है और जो आबो हवा और परिस्थिती में आप नहीं रहते हैं वहां जो परिवर्तन होगा और आप उसको धारण करेंगे वो आपके प्रतिकूल है अब मैं इसको और इसपश्ट करता हूँ यूरोप और अमेरिका में पिछले 100 साल में ज कहूंगा जरूर रेफ्रिजरेटर लाओ, माइक्रोवेव ओवन भी रखो उनके लिए बहुत अनकूल है क्योंकि उनकी कंडीशन में वो परिवर्तन हुआ है हमारी कंडीशन में जो हम परिवर्तन करेंगे वो हमारे लिए अनकूल होगा अब जैसे मैं आपको उधारण दो चक्की है चक्की तो चक्की में एक परिवर्तन आज हुआ है पहले वो नहीं था आज हुआ है हमने चक्की में बीरिंग लगा दिया है पहले चक्की में बीरिंग नहीं होता था खाली वो एक ऐसा लोहे का वो डंडी होता था और उसके चारों तरफ हम उसको चाक को गुमात थे बीच में लकड़ी का एक उसमें वह लगाते थे वह लकड़ी का हमने निकालके उसमें बीरिंग लगा यह भी परीवर्तन हुआ यह हमारे अनुकूल बैठता है क्याएं क्योंकि बीहरिंग लगने तरह से और एक उधारन दो हमारे कुछ कारी करता है पूना में उन्होंने बैल गाड़ी के पहिये में भी बीरिंग लगा दिया परिवर्तन यहां भी हुआ नई बैल गाड़ी बनी उसमें बीरिंग का पहिया है अब उसका क्या हुआ कि बैल को खीचने में मदद हो गई पहले एक टं अनाज लेके जाता था अब बेरिंग लगी हुई बैल गाड़ी में जो ये भी परिवर्तन है तो परिवर्तन हमारे आबोहवा आबोहमावाने परियावरण और हमारी प्रकृति के अनुकूल है तो हमारे लिए बहुत अच्छा है और दूसरों के आबोहवा और प् बच्चा पूछ रहा है हाँ पूछो एलेक्ट्रिक गैस को यूज करना के नहीं इलेक्ट्रिक गैस जादा अच्छा नहीं है लेकिन मजबूरी हो तो ठीक है अगर आपके पास उसका कोई विकल्प नहीं है तो जरूर इस्तेमाल कर लीजे लेकिन अगर विकल्प है भारत में तो है ये मैं जानता हूँ इसलिए जादा अच्छा नहीं है अबो हवा से जुड़ा हुआ एक सवाल है जैसे राजस्तान में गेओं की बहुतायत होती है और यहाँ पे चावल की होती है यहाँ पे चावल के खाने के आईटम जादा होती है तो क्या ये सही होगा कि यहाँ चावल का हम खाने में चावल का उपियोग जादा करें बिल्कुल सही होगा आप इस समय चिन्नई में रहते हैं तमिलनाडू और पूरा एरिया चावल के लिए मशूर है तो आप चावल ही जादा खाईए और इसको जादा आगे बाद गहरी बता देता हूँ यहाँ की जो म मिट्टी है उसमें जमीन आस्मान का अंतर है यहां की मिट्टी आप अगर देखोगे तो वह ऐसी है जो पानी को जादा देर पकड़ के रखेगी और राजस्थान की मिट्टी रेती ली है जिसमें पानी ठिकेगा नहीं ये भगवान ने अच्छे से बनाया है राज़स्थ है humidity जादा है तो आपको वो chemical नहीं चाहिए तो भगवान ने ऐसी मिट्टी बनाई तो यहां की मिट्टी से जो चावल पैदा हो रहा है वो आप जादा ही खाईए गेहू राजिस्तान से लाकर खाने की कोशिश मत करिए माने आप अगर यह कोशिश करेंगे तो तकलीफ आपको आने वाली है इसलिए आबो हवा का ध्यान रखिए चावल के प्रिप्रेशन यहां जादा है वो आप जादा खाईए अब समस्या आपके साथ यह है कि आप राजिस्तान से आतो गए राजिस्तान छूटा नहीं आप से वो छूटता नहीं है समस्या वहां आती हम बिहार से आ गए तो सिर्फ इस्थान परिवर्तन हुआ मन परिवर्तन नहीं हुआ मन अभी भी है राजिस्थान में माने मैं इसको ऐसे कहना चाहता हूँ कि अनकूल परिस्थती हो गई तो आप वापस राजिस्थान चले ही जाएंगे क्योंकि मन नहीं छूटा आपका मन नहीं छूटा है इसलिए आपका स्वाद भी नहीं छूटा यह सम्मन का खेल है मन से सारे स्वाद और वो सब जुड़े मन नहीं छूटा तो स्वाद नहीं छूटा तो आप फिर गेहूं मंगवाते हैं और उसको रोटी बना के खाते हैं वो स्वाद के लिए तो ठीक है पॉष्टिकता के हिसाब से आपके लिए चावल ज्यादा ठीक है तो शायद आपने एक बैलेंस बना लिया है कि रोटी भी खाते हैं चावल भी खाते हैं यही है ना तो इसी को चलने दीजिए मैं आपका मन छुड़ाना नहीं चाहता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप पर्मनेंट यहां रहें एक दिन राजिस्थान तमिलनाडू से अच्छा हो जाए तो आप चले जाए यह मैं चाहता हूँ तो मेरे लिए वो स्वदेशी के लिए अच्छा है तो आप मन को और स्वास्त को बैलेंस कर लिजे बैलेंस इसमें यह है कि दो तीन रोटी खा लिजे और थोड़ा चावल खा लिजे ऐसा कुछ कर लिए थोड़ा इडली खा लिजे और थोड़ा हलुआ खा लिजे हलुआ इडली के साथ जरूर खा लिजे बैलेंस के लिए थोड़ा दोसा खा रहे है तो थोड़ा बाजरी का रोटी का एका टुकड़ा या आधा बाजरी की रोटी का ये मैं बताऊंगा आपको आने वाले समय में किसके साथ क्या खाएं और आपका बैलेंस बना रहे हैं टिका रहे हैं लेकिन इसको ध्यान में रखिए कि आप स्वास अलिGन काने के हिसाब से बहुत इप कंदी चीज है तो आज जो भी खाना पैक हो रहा है वह आलियुमिनिघ काथ के हिसाब से यह आने पैकिंग वगर रहा है उसमें यह जो जड़ते थे ख़ें कि आपका अफडार अप भीज़ का रहता है कि aluminum foil में जो आप खाना पैक करते हैं ले जाने के लिए रास्ते में ये बहुत ही खराब है अच्छा नहीं है तो आप बोलेंगे जी किस में पैक करें खाना कपड़े में पैक करना सबसे अच्छा है कपड़ा सूती कपड़ा होता है ना पतला एकदम पतला उसमें जो रोटी बान के आप रखें वो दुनिया का सबसे अच्छा पैकिंग है वो विग्यान के हिसाब से बहुत अच्छा है पतले सूती कपड़े में रोटी बान कर रखना सबसे अच्छी पैकिंग है